इस podcast में, इस सीरीज़ में स्वभाव के ऊपर जो सीरीज़ है, इसमें एक बार फिर से आपका स्वागत है। अभी तक पहले दो भाग के अंदर हमने काम, क्रोध, मोह और लोभ कवर किए हैं। इस पार्ट में जो बाकी बचे तीनों भाव हैं, यानी भय, ईर्ष्या और घृणा, इसको हम कवर करेंगे। दरअसल एक तरह से देखो तो यह है कि क्रोध, भय, ईर्ष्या और घृणा, ये ऐसे भाव हैं कि जिनका हम सबको अनुभव है। हम सबको अपने अपने जीवन में कई दफ़ा एक्सपीरियंसेस हम कर चुके कि हम जब क्रोध आता है तो हमें पता है क्या है, जब हमें डर लगता है तो हमें पता क्या है, जब हमें किसी के प्रति ईर्ष्या होती है तो हमें पता क्या है, घृणा होती है तो हमें पता है कि ये क्या भाव की स्थिति होती है। और देखा जाए तो हर आदमी इन भावों के बारे में चाहे गहरे तौर पे ना जानता हो, लेकिन पहचानता जरूर है इनको। और ये भी सबको पता है कि ये भाव जो हैं आदमी के कष्ट का कारण बनते हैं। लेकिन दूसरी तरफ इन्हीं सात में से जो बाकी बचे हुए तीन भाव हैं, काम यानी कामना या ambition जो है, और मोह या जिसको हम पॉजेसिवनेस कहते हैं, लोभ या greed जो है, ये बड़े मायावी हैं, नेगेटिव भाव स्थिति हैं, लेकिन ये लगते बहुत भले हैं। और देखा जाए तो इनके पीछे जाने का मन करता है। अदरवाइज मुझे कोई बताओ कि कैसे जस्टिस होगा कि ambition को एनकरेज किया जाता है, उसको कॉम्पिटिटिवनेस कहा जाता है और उसको एनकरेज करते हैं। या मोह हो कि मोह को प्रेम का नाम देके ये कहा जाता है कि तो स्वाभाविक है और उस पर हम प्राउड फील करते हैं। सिमिलरली लोभ को भी एनकरेज किया जाता है, उसको बुरा नहीं माना जाता, लगता है कि जो है कि होगा लोभ लेकिन जितना मिल जाए उतना भला। बाद में यही तीनों चीज़ें जाके अगर आपको कोई बता भी देना ये आपके कष्ट का कारण बनेंगी, तब भी आप उसके पीछे जाने से नहीं घबराते। एक कहानी से एक्सप्लेन करता हूँ कि कल्प वृक्ष नाम की एक चीज़ होती है। कल्प वृक्ष वो होता है जो जिसके बारे में कहा जाता है कि उसके नीचे अगर बैठ के आप कुछ भी मांगो, जो भी आपकी कामना है वो पूरी हो जाती है। ये कल्प वृक्ष की ऊपर बेस्ड अपॉन कहानी है कि एक बार एक मुसाफिर एक जंगल से गुजर रहा था, तो जो है एक जगह थक गया और उसने आराम करने के लिए एक पेड़ के नीचे अपना बैठ गया, नीचे आराम करने लगा, सोने लगा, सो गया। कल्प वृक्ष का पेड़ था वो। बाद में थोड़ी देर बाद जब उसकी नींद पूरी हुई, जाग खुली, उसके मन के अंदर आया कि यार बहुत अच्छी नींद आ गई, बहुत प्यारी नींद आ गई, अब अगर यहाँ पे अच्छा भोजन भी मिल जाता तो क्या बात थी। जैसे ही आँख खोलता देखता है कि दो लोग आ गए और जो है जो स्वादिष्ट से स्वादिष्ट भोजन उसके सामने रख दिया। तो भोजन रख दिया तो उसने भोजन खा लिया। खाना खाने के बाद जो है वो उसने अपना सोचा कि अगर मुझे पानी भी मिल जाता तो ये भी मिल गया। अब अचानक जब अब पेट भर गया, then he realised कि ये हुआ कैसे? उसको लगा कि कहीं कोई यहाँ पे भूत प्रेत तो नहीं है, तो भूत प्रेत आ जाते हैं, क्योंकि वो तो कल्प वृक्ष के नीचे बैठा है ना, तो उसको लगता है कि कहीं ये मुझे मार तो नहीं देंगे, और वो उसको मार देते हैं। तो अब देखो, इसकी कामना से शुरुआत हुई और भय तक पहुंची और भय से मृत्यु हो गई। अब शाहरुख खान की एक मूवी थी ओम शांति ओम, इसमें उसका ना एक बहुत ही फेमस डायलॉग था कि अगर आप कोई चीज़ पूरी शिद्दत से अगर कोई चीज़ चाहो तो सारी कायनात आपकी मदद करती है उसको पाने में। बेसिकली ये एक बहुत ही फेमस बुक है एल्केमिस्ट, जो पाउलो कोएल्हो ने लिखी थी, की थीम भी यही है। और अब कल्पवृक्ष की कहानी हो, का डायलॉग हो या एल्केमिस्ट हो, भला मांगो भला होगा, बुरा मांगो बुरा होगा, जैसी आपकी मनोस्थिति होगी ये आपका रिजल्ट निकलेगा। केस के अंदर मैं आपको ये शेयर करना चाहता हूँ कि जो है कि मैं भय को बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ, समझता हूँ इसको। मेरा ना डोमिनेटिंग ट्रेट है, जो एक ट्रेट, जो सात ट्रेट हैं, काम, क्रोध, मोह, लोभ, भय, ईर्ष्या में भय मेरे स्वभाव को डोमिनेट करता है। भी अगर आप देखोगे तो कोई ना कोई एक सातों में से कोई एक चीज़ होगी जो डोमिनेट कर रही होगी। ये बात अलग है कि जैसे मेरा भय कंप्लीट भय नहीं है, हमेशा भयभीत रहने वाला काम नहीं है। मेरा भय बड़ा स्पेसिफिक भय है जो बीमारियों और डॉक्टरों को लेकर रहता है। पॉडकास्ट में मैंने शेयर भी किया। तो एक तरफ मेरे को भय से मेरा जीवन जब भी कष्ट में आता है तो कष्ट में आता है, लेकिन दूसरी तरफ जो पावरफुल ट्रेट है वो अगर उसको हम भय को ज़ीरो करते चले जाएं तो जो है वो दूसरी तरफ जाके अभय बन जाता है या फियरलेसनेस बन जाती है। जो ट्रेट आपका इस तरफ पावरफुल है वो उस तरफ भी पावरफुल है। तो दूसरे शब्दों में जिस ट्रेट की वजह से आपको सबसे ज़्यादा कष्ट होता है, जो उसके अपोजिट एंड का जो पॉजिटिव ट्रेट है, आपको उससे ही, उसी वजह से सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा। जैसे मेरे केस में अगर मुझे fear की वजह से मुझे कष्ट रहा है अपने जीवन में, तो फियरलेसनेस की वजह से मुझे जो कुछ भी जीवन में मिला है वो उस वजह से ही मिला। ये फिर टॉपिक किसी और दिन के लिए। हर भाव को जानो, उसके बारे में अवेयर हो जाओ, यही ऑब्जेक्टिव है इस पॉडकास्ट का। और आपका कौन सा भाव आपको पॉजिटिव एनर्जी देता और कौन सा भाव आपको नेगेटिव एनर्जी देता, बस सिर्फ जानना है। अगर हम इस भाव को जान लेंगे तो तभी हम उसको मैनेज कर सकते हैं। होता यह है कि हम दूसरे के स्वभाव के बारे में तो लगातार कमेंट करते हैं और दूसरे के स्वभाव को हम क्लेम करते हैं कि हम अच्छे से जानते हैं, लेकिन सच ये है कि हम अपने भाव को भी ढंग से नहीं जानते। अब ये जो भय है, तो अंत में अगर देखो तो भय किस चीज़ से भय होता है? आखिरी भय को अगर भय को लेते चले जाओ, बहुत सारे रूप हैं। जैसे मैंने अपना बीमारी का कहा, किसी को हाइट से है, किसी को पानी से है, किसी को किसी चीज़ से है, किसी को किसी चीज़ से है। लेकिन अंत में भाव को, इसको भय को जाके देखो तो ये बेसिकली मृत्यु से ही भय होता है। तो उसका मतलब ये है कि असली फियरलेसनेस क्या है? असली फियरलेसनेस वो है कि जो जिसका डर, जिसका भय मृत्यु के प्रति चला जाए, तो सबको पता है जबकि कि एक दिन जन्म हुआ और एक दिन मृत्यु होगी, लेकिन जब मृत्यु का टाइम आता है तो सबकी फट लेती है। लेकिन असली पॉजिटिव भाव वो होता है, फियरलेसनेस वो होती है कि जब मृत्यु आए तो आप बिना किसी भय के उसके हाथ में हाथ डाल के बिना एक भी मिनट घबराए कि मेरे टाइम पूरा हो गया और चले जाओ, तो ये इसको डिफाइन करता है फियर एंड फियरलेसनेस को। आपका काम क्या है? आपका काम ये है कि आप अपने आप को रेटिंग दो कि आप भय और अभय वाले उसमें आप कहाँ ठहरते हो। And let us move to next. दरअसल इस भाव की जो मैं शुरुआत कर रहा हूँ ये आपको किसी कहानी से नहीं कर रहा, कुछ सवालों से मैं कर रहा हूँ। और सवालों से हम आप ही से सवाल कर रहा हूँ, ये जानने की कोशिश करते हैं कि इस भाव में आप कहाँ खड़े हो। तो पहला सवाल ये है कि क्या आप बहुत कॉम्पिटिटिव हो? कि और कॉम्पिटिटिव इस सेंस में कि एक तो होता है कॉम्पिटिटिव और एक ये है कि कॉम्पिटिशन में अगर आप हार जाते हो तो क्या आप चिढ़ जाते हो? होता है ना कि कोई गेम खेल रहे हो, बैडमिंटन का गेम खेल रहे हो, हार गए, बहुत ही दिल लगा के शिद्दत से खेला, लेकिन हार गए तो इतने चिढ़ जाते हो। ये जानने की कोशिश है। तो क्या आपका स्वभाव ऐसा? अगर आपके सामने कोई आप ही के जानने वाले को, मतलब आपके अपने सर्कल का कोई आदमी है, आपका रिश्तेदार है, भाई बंधु, परिवार का आदमी, आपका दोस्त, कोई समाज में उठने वाला, तो कोई व्यक्ति आता है और आपके सामने आपके जानने वाले की दिल से तारीफ करता है, उसकी एब्सेंस में वो नहीं बैठा, तो आपको कैसा लगता है? क्या आप तारीफ सुन के चिढ़ जाते हो? अगर आपका कोई जानने वाला है, ऐसे ही कोई रिश्तेदार या जो है कोई दोस्त या समाज में उठने बैठने वाला आदमी या कुलीग, अगर उसको कोई सफलता मिलती है, उसको कोई सफलता मिलती है और ये जब खबर आपको मिलती है तो आपको कैसा लगता है? अगर लोग आपकी तारीफ करते हैं आपके मुंह पे बैठ के और दूसरों की बुराई करते हैं, तब आपको कैसा लगता है? और क्या आप ऐसे व्यक्ति हो जो हर वक्त अपने ही बारे में बात करता रहता है, किसी दूसरे के बारे में मैं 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 से कहानी शुरू होती है और मैंने क्या किया और मैंने क्या पाया, और दूसरे के बारे में कोई ना सुन रहे होते हो ना देख रहे होते हो, तो क्या आप ऐसे व्यक्ति हो? अब आप कैसे व्यक्ति हो मुझे ये नहीं पता, ये आप खुद जज करो इन सवालों के जवाब से। ये मैं एक ऐसे व्यक्ति की बात कर रहा हूँ जो मेरे जीवन में आ, मेरे रिश्तेदारी के अंदर रहा है, नज़दीक रहा है, और उसको jealousy का ट्रेट बड़ा भयंकर ट्रेट रहा है, बहुत ही भयंकर ट्रेट रहा है। jealousy मैंने उसी को देख के समझी है कि jealousy से आदमी की हालत क्या हो जाती है। He is very competitive, very talented, लेकिन अगर कोई दूसरा व्यक्ति अगर जीत जाता है तो जितना जलता हुआ मैंने उसको देखा, या जो भी ट्रेट बोले कि उसके सामने किसी की दूसरे की तारीफ आ जाए तो जल के भुन जाता है बिल्कुल, और अगर आप उसकी तारीफ करो दूसरों की बुराइयां करो तो वो खुश हो जाता है। तो ये ये ट्रेट है। आप इनको बच्चों में भी देख सकते हो इस ट्रेट को, बहुत ही खतरनाक ट्रेट है कि जो जिसको हम सिबलिंग राइवलरी कह देते हैं, उस वक्त तो हमें उतना महसूस नहीं होता, लेकिन जैसे जैसे ये लोग बड़े होते हैं जिनको jealousy का ट्रेट होता है, उन लोगों के साथ रहने वाले जो लोग हैं उनकी बड़ी दिक्कत आ जाती है, बड़ी परेशानी आ जाती है। पॉजिटिवनेस और jealousy, ये दो ऐसे ट्रेट हैं जो अपने आसपास के लोगों का जीवन जो है ना जीना हराम कर देते हैं। एक किस्म से ऐसा होता है जैसे इनके साथ नर्क में रहना जैसा हो जाता, क्योंकि jealousy makes a person very angry, very irrational, very unreasonable, very unattractive and very repulsive. उस वक्त वो बंदा ही बदल जाता है। वैसे तो किसी भी नेगेटिव अगर इमोशन के अंदर जाओगे, भाव भाव स्थिति में जाओगे, तो आदमी आदमी नहीं रहता, वो आदमी बिल्कुल अनअट्रैक्टिव हो जाता और वो अपोजिट साइड में जाएगा तो उसका अपोजिट यही है कि जो है कि वो बहुत अच्छा हो जाता है। अब जैसे इसके अंदर भी अपोजिट साइड क्या है, अपोजिट साइड अगर आप उसको जलन को, jealousy को आप ज़ीरो टेन टू आप घटाते चले जाओ तो वो ऐसी स्थिति आ जाती है जहाँ पे जिसको compassion कहते हैं। अंग्रेजी का वर्ड है compassion, hindi का वर्ड है उसके लिए दया। अगर आप ये देखो कि जो है कि एक तरफ अगर जो jealousy वाला आदमी है जिसको जब उस तरफ वाले ट्रेट पे है तो वो अगर जल जाता है किसी की सफलता को देख के, तो दूसरी तरफ दया भाव वाला आदमी या compassion वाला आदमी अगर किसी को देखता है कि किसी की सफलता हुई तो उसके अंदर उसको उसके अंदर खुशी उमड़ती है। यानी बल्कि वो ऐसा होता है कि वो जाके साथ देके वो चाहता है कि ना केवल दूसरे तरक्की करें बल्कि बहुत तरक्की करें। तो अब इसके अंदर आप कहाँ ठहरते हो ज़ीरो टू टेन में, ये आप जज करो। And let us move to next भाव। आखिरी भाव का जो पेयर है ये है घृणा और प्रेम का, या love एंड हेट का जो भी बोलोगे आप। तो मैं ये बोलूँगा कि जितने बाकी भाव, भाव अभी तक आए हैं, काम, क्रोध, मोह, लोभ, भय, ईर्ष्या, इसका मेरे को थोड़ा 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 अनुभव है जो मैं पर्सनली जो मैंने महसूस किया हुआ है या जिसको मैंने एक्सपीरियंस किया हुआ है, उसमें डर का ज़्यादा अनुभव किया हुआ है, बाकी चीज़ों का कम से किया हुआ है, लेकिन सबका अनुभव है। ये जो घृणा है ना, मैं ये अपने तौर पे कह सकता हूँ कि जीवन में आज तक एक भी व्यक्ति नहीं है जिसको मैं बोलूँ कि आई हेट हिम और आई हेट हर। तो ये भाव की मेरे को ज़्यादा पहचान नहीं है, मेरे खुद को भी ज़्यादा पहचान नहीं है। दो ये एक बात अलग है कि अगर इसको ज़ीरो करते चले जाओ, कम करते चले जाओ, टेन नाइन एट सेवन, तो जो भाव आता है वो प्रेम भाव आता है। प्रेम भाव का मुझे एहसास है, मुझे पता है, लेकिन उसका भी पूरी तरह से वो वाला एहसास नहीं जिसको मैं बोलूँ कि पूरी तरह से मैं प्रेम भाव को जानता हूँ। जो कबीर का दोहा है कि प्रेम गली इतनी सांकरी के आमे दो ना समाए, जिसका बेसिक मीनिंग ये होता है कि असली प्रेम वो होता है जब दो लोग एक हो जाएं, यानी कि उनमें कोई फर्क ना रहे। तो अगर दो हैं तो वो प्रेम में मिलावट आ गई, उसमें थोड़ी सी घृणा आ गई या थोड़ी सी hatred आ गई। तो वो मुझे अपने परिवार के साथ या फैमिली के साथ या कुछ दोस्तों के साथ जो बहुत नज़दीक के हैं या अपने गुरु के साथ उसका एहसास है। hatred का या हेट का या घृणा का एहसास नहीं है। जबकि नैरेटिव के तौर पर मैं समझ सकता हूँ कि ये अनलाइक क्रोध और ईर्ष्या जैसे जो भाव हैं उनमें इमीडिएट रिएक्शन आती है कि अगर आप कोई चीज़ ऐसी कोई ट्रिगर आया और एकदम से क्रोध आ जाएगा और एकदम से ईर्ष्या हो जाएगी, तो घृणा एकदम से नहीं होती, घृणा को समय लगता है, इसको पकाना पड़ता है, जैसे इसके बीज डालने पड़ते हैं और धीरे धीरे ये उगती है, जैसे पौधा उगता है। और लेकिन ये जब बैठ जाती है इसकी जड़ें बहुत भारी होती हैं, बहुत ही गहरी जड़ें होती हैं, तंग बहुत करती हैं। और पॉलिटिशियंस को इसका एहसास बिल्कुल बिल्कुल अच्छे से एहसास होता है कि कैसे ये धीरे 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 ये बीज बैठाने हैं, कि वो बांटते हैं आराम से। क्योंकि आई ऑलवेज से कि पॉलिटिक्स जो है दैट थ्राइव्स ऑन कॉन्फ्लिक्ट्स, यानी पॉलिटिक्स को झगड़ा चाहिए, कोई झगड़ा चाहिए, तो इसलिए उनको झगड़ा क्रिएट करने के लिए वो क्या करते हैं कि आपको बांटेंगे, धर्म के नाम पे बांटेंगे, आपके बीज बोएंगे घृणा के, या जात पात के नाम पे, या अमीर गरीब के नाम पे, या काले गोरे के नाम पे, किसी भी नाम पे, क्योंकि उनको पता है कि जब तक ये कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट नहीं होगा तो वो किसी एक ग्रुप के रिप्रेजेंट करके नेता नहीं बन सकते। That is what they do. और वो ग्रेजुअली धीरे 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 बीज बोते हैं। और हम में से बहुत लोग अभी जब देखता हूँ मैं अपने आसपास, ख़ास तौर पे जिस उम्र में मैं हूँ उसमें आसपास के लोग उसका शिकार बनते हैं। मैं देखता हूँ, कॉन्स्टेंटली देखता हूँ कि वो जो है धीरे धीरे कब बीज बोए जाते हैं, एक न्यूज़ देख रहे हैं, दूसरी न्यूज़ देख रहे हैं, एक एक चीज़ को फॉलो कर रहे हैं, and then they take one side कि किसी एक दल के साथ हो जाते हैं, फिर वो उसी लाइन को फॉलो करने लगते हैं और घृणा के बीज इतने आ जाते हैं कि उनकी आम जीवन की जो जीने का जो तरीका है, आम दिन के अंदर हर बात पे वो कुड़ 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 चलती रहती है। किसी भी व्हाट्सएप ग्रुप में जाके देख लो कि कोई घटना घटेगी तो पॉलिटिशियंस के द्वारा क्रिएट किए गए जो hatred है वो जो है वो आपसी रिश्तों के अंदर भी दरार पैदा करती है। तो दूसरी तरफ प्यार मोहब्बत है जो पॉलिटिशियंस तो उससे बिल्कुल दूर रहते हैं, लेकिन वो बहुत ही खूबसूरत किस्म का एहसास है, बहुत ही खूबसूरत किस्म का एहसास है। और जो अगर मैं बोलूँगा कि पॉजिटिव साइड के अंदर अगर कोई लीड करेगा तो उसमें लीड करते वक्त प्रेम को जो है या प्यार मोहब्बत को सबसे ऊंचा दर्जा है कि अगर आपके अंदर प्रेम किसी भी वजह से उमड़ सकता है तो सारी चीज़ों को, सारी नेगेटिविटी को वॉश कर देता है। दो ये बात अलग है कि सारे पॉजिटिव भाव इसी किस्म के होते हैं। तो इसमें अभी मेरे पास सुनाने को ना कोई पर्सनल स्टोरी है, ना कोई मेरे पास मैं कोई स्टोरी रिलेट कर रहा हूँ। बस मैं ये कहूँगा कि इसी से हम इसका अंत करते हैं जो सात भाव हैं। और बहुत मुश्किल था ये। मैं ये एक किस्म से अभी महसूस कर रहा हूँ कि जैसे मैंने बहुत कुछ अनलोड कर दिया। ये देखा जाए तो शुरुआत जो हुई शेयर करने की, ये पॉडकास्ट की, ये लॉकडाउन के पीरियड के शुरुआत के साथ ही हुई। और इस पीरियड के बीच में मुझे ये अंदाज़ा था कि ये कितना मुश्किल काम है, कि इसको ये जितनी लंबी जो जितना कुछ शेयर किया है 20, 22, 23, 24, 25 वीडियोस मैंने शेयर की होंगी, उसमें दो तीन वीडियोस को हटा दो तो सारी वीडियोस बेसिकली जितने भी पॉडकास्ट हैं वो एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं। और जिसका बेसिक पर्पस ये था कि आ, कुछ ऐसा शेयर करना जिससे आपके अंदर बदलाव लाए, तो वो और इस ढंग से शेयर करना है कि देखने वाला अगर कहीं भी छोड़ के जाए तो वो यहाँ पे आ गया था तो कुछ ना कुछ लेके जाए। तो जो सफलता के सात नियम थे, तो पहले उसी से शेयर करने वाला काम था कि अगर मान लो कोई एक वीडियो देख के सफलता का पहला नियम देख के भी छोड़ के चला जाता तो वो कुछ ना कुछ लेके जा रहा है, जिससे अगर वो उसको भी अप्लाई करेगा तो उसके जीवन में बदलाव आएगा। सिमिलरली तीन नियम, चार नियम, छः नियम, तो जैसे सेट बनाए हुए थे कि पहले तीन नियम अगर कोई ले गया तो उसको भी फ़ायदा होगा। और सात नियम कंप्लीट करने के बाद बाकी जो कुछ भी ऐड किया गया वो मैं एक एक करके इसलिए ऐड करता रहा कि जैसे उसके बाद मेरी अपनी स्टोरी ऐड की, तो ये सात नियम जो बता रहा हूँ मैं, ये कौन बता रहा है उसके बारे में जानना ज़रूरी है। इसके बाद किताबें या बायोग्राफीज़ या मेरे जीवन में आई पर्सनैलिटीज़ या गुरु या जो कुछ भी शेयर किया, तो उसका ऑब्जेक्टिव ये था कि जो है इन सब के निचोड़ से ये जो कुछ सात नियम निकले हैं वही निकले हैं। और जो अब जो ये जो भाव वाला है ये सबसे आखिरी के लिए रखा था क्योंकि सबसे बोरिंग है, देखने में सबसे बोरिंग है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे शरीर को चलाने के लिए हार्ट का एक रोल होता है ना, कि उसके बिना heart, if if heart stops working the body stops working. Similarly स्वभाव जो है, ये जो फीलिंग वाला जो लेवल है, ये जो भाव वाला लेवल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसके, इसको समझना। जब तक हम इसको नहीं समझते तब तक हमारे जीवन में एक सुर नहीं आ सकता जिससे हमें सफलता मिले। और अभी आपको क्या करना है, आपको ये सात नियम जैसे जो, जो सात भाव आपने जाने, इसके अंदर सिर्फ ये असेस करना है कि आपका अपना स्वभाव किस तरफ है। दोनों तरफ पुल कर रहा है, एक तरफ आपके पॉजिटिव भाव निकलेंगे और एक तरफ आपके नेगेटिव भाव निकलेंगे। जो डोमिनेटिंग भाव होंगे उससे आपकी मनोस्थिति तय होगी कि वो उसमें शांति है या अशांति है। वो एक क्राइटेरिया है ये देखने का कि कौन सी फोर्सेस जो है पॉजिटिव भाव डोमिनेट कर रहे हैं या नेगेटिव भाव डोमिनेट कर रहे हैं। तो इनको हमें क्या करना है, हमें ये करना है कि पॉजिटिव भाव की जो स्थिति है इसको बेहतर करना है, इसको इम्प्रूव करना है और नेगेटिव भाव को डिक्रीज करना। कैसे होगा वो? तो एक रास्ता तो ये है कि जैसे अगर आप भव सागर के पार जाना चाहते हो, अगर आप मोक्ष प्राप्त करना चाहते हो तो आप किसी गुरु के पास जाओ और वो आपको गीता के बताए जो तीन रास्ते हैं, भक्ति मार्ग या ज्ञान मार्ग या प्रेम मार्ग, इनमें से कोई रास्ते के ऊपर ले जाके और आपको भाव भव सागर से पार ले जा सकता है, मतलब बियॉन्ड emotions ले जा सकता है, emotions पे जीत पा सकता है। और अगर आप नॉर्मल व्यक्ति हो या यंग हो, अभी आपको जीना है, इसी संसार में जीना है और आप चाहते हो कि बाहर की दुनिया में prosperity रहे और अंदर की दुनिया में peace of mind बना रहे, वो भी ना खोए और उसको क्वालिटी ऑफ लाइफ की तरफ ध्यान देते हो, तो पहले तीन नियम जो मैंने बताए हैं सफलता के सात नियम में, वो तीन नियम गीता के ही इन्हीं तीन जो रास्ते, जो भक्ति मार्ग, प्रेम मार्ग और ज्ञान मार्ग है, इसका डाइल्यूटेड वर्जन है। And that will help you in stabilizing your emotional state, कि उसमें emotional स्टेट के ऊपर एक आपकी बहुत अच्छी मजबूत नींव बनती है, आप एक अच्छे इंसान बनते हो। और इसके बाद बाकी जो चार नियम हैं वो जब दुनियादारी में जाते हो prosperity के लिए, तो जो कॉम्पिटिटिव दुनिया है बाहर की, उसमें कैसे वो चार नियम आपको हेल्प करते हैं आपका जो भी गोल है उसको प्राप्त करने के लिए। अंदर के लिए कोई गोल नहीं है, अंदर हम सिर्फ माहौल बना रहे हैं इन तीन नियमों से, ताकि आपका अंदरूनी हिस्सा मजबूत रहे, शांत रहे, बस इतना ही ऑब्जेक्टिव है। और अब इसके साथ बिल्कुल अंत है इसका। लंबी यात्रा थी, एक ऑडियो बुक की तरह है, जो पूरे अगर उसको देखोगे तो ये कंप्लीट हो जाती है। जो भी अंत में आए हैं वो जाके पहले सात नियम पे ही काम करें, क्योंकि वही इंपॉर्टेंट है अंत में। आगे आने वाले समय में मैं कुछ और पोस्ट करूंगा या नहीं अभी मुझे नहीं पता। अगर कुछ सवाल आएंगे, कुछ फीडबैक आएंगे तो हो सकता है उनके क्लैरिफिकेशन पे काम करूं, लेकिन जो गहराई वाला जो काम था, जो बोरिंग काम था, वो पूरा हो चुका। ऑनवर्ड अगर मैं कुछ भी शेयर करूंगा तो वो लाइटर शेप में होगा, जैसे पहले वाले वीडियोस होते थे, कि ताकि बोरिंग ना हो, लेकिन ये भी ज़रूरी था इसलिए पूरा हो गया। Bye now and let us see आगे क्या होता है।